हाई वैनियारो नमस्कार हामी कक्छा 10 को एकाई 5 सारिरिक समरचना रजिवन प्रक्रिया अंतरगत रक्त नली तथा रक्त संचार प्रक्रिया को बारे मां आज छल्फल गरने चम यसाई मां हामीले यस भंदा पहिला रक्त संचार प्रणाली भने को यहो जिए सका मुख्य भाग हारू के के हुम पढ़ दै और तेसमा के ही भाग हारू हमी धेर्यसों भाग हारू पढ़िशसा gotta जस्ते मुटो यसको बनावत रकारी विधी को बाढ पढ़ी सक्याम। यसे गरी रगत यसका ढिभिन कीसिम हरू और यसे रगत को कुरापणी ऑर पढ़ी सक्याम। आजा हमी रक्त नली हरू को बारे मा चर्चा गर्ने छाम। यो कक्षा मा हमी रक्त नली को साथ है, रक्त संचार केहो कती किसिम को हुदो रहाचा तेस बारे पनी चर्चा गर्छम। अब हमी आजको कक्षा सुरुगरनों भंदा गाड़ी यह उटा निकई रमाईलो क्वेस्ट्चन को बारे मा चलफल गरने चम। यो क्वेस्ट्चन अलीकती अप्ठारो परला कि भायपनी तपाइली यो चित्र येदी हेरनो भोवने। तपाइले पढ़ी सागेको मुटु को चित्र दी रहा कही शा। मुटु ले काम गर्दा खेरी रगत कहां कहां पठाउसा भन्ने कूरा पनी तपाईले पढ़ी सकनु भायको आवस्था हो। अब यहां यहँटा हर्यो रंगले देखायेको प्रणाली यहां छा। यस प्रणाली को बारे मां हामी पढ़्या छाई नम। यह प्रणाली पनी रक्त नली संगे जोडियेको छा। यसको काम केवला भनेर प्रस्न राख्याच। चित्रमा देखायेको रक्त संचार प्रणाली मां रहेको हर्यो रंगले देखायेको लिम्फाटिक प्रणाली लेके काम गर्च। पचि यस प्रणाली लाई लिम्फाटिक प्रणाली बनीच और यसको भाग हरुको कुरा गरने हो बने मुख्य रूपले युजुन केशिका जस्तु पातलो नली हरुको जालो देखी राखनु भागोच तियो लिम्फ भेशल नली अरु बाकी नली पनी लिम्फ भेशल हो और यहां सब्सक्रेट में हो reesनकाल में हमारी साम्सक्रम फाहला के अरे यहां है कहीते रही जा विफिशय हो छुँ अन्दाश गरने भीचन संद्च नहां कहीते हो में हो एकल यहां जोडिनी जा़त अर्फ है Livyp लिम्फ भेशन से इहां जडेने कवार्थ हो तो बने यह में अशुद्ध रगत में विभिन्न कोश हरु वाट यसले असुद्धी भनेको यसता बस्तु हरु जुन बस्तु आमकोश हरुले काम लाग दाइना ती बस्तु हरुले लिए यहां मिशाओ यहुटा अचम को कुरो हमरो शरीर में क्या चे बने जब शरीर में यो मुटूले रग लाए पंप गर्चा नि केसी का बाटा करीब 20 लीटर रगत दिन भरी मां 24 घंटा मां 20 लीटर रगत बाहिर शरीर निसकांचा उम तो 5-5 लीटर मां तो रगत हो 20 लीटर का सरी डिस्के बने राचे में लाग लाग यहां 5-5 लीटर रगत बगया बगया गर्चा निता तेसरी निसके को 20 लीटर रगत मद्धे को 17 लीटर जाती यसले फेरी फिरता सोच्छा बाकी तीन लीटर ती कोश रत्तन तुहरू के बीच मा घुमी रह का हुंचान विभिन्न पदार्थ हरू सप्लाई गर्ने क्रम मां तेसलाई फेरी केपिलरी ले सोच न साके को हुदाई न तेसता पदार्थ हरू लाई इनाई लिम्फ्याटिक सिस्टम ले सुहरे रा अनि लिया आया यहा मिशावचा पने पचित आ प्रत्यक्ष रूप मात इनी हरूले पनी रक्तसंचार पणाली लाई सगाये नी रक्तसं येושरी रगत जुन नली हुद भक्षानी टीहस्तह नली रग्तनली येसरी हैनुस्त जोडीएका यह जो दोई किस्मका रखत नली हरू उट्चा नली एक नीलो रंगले दिखोरक नली ये फरक फरक किस्मका चन आ सै आहिले हामी एक चिन पचाड़ी अली अज विस्तित रूप मा अध्यन गरने छाम यो यस नली लाई जसमा शुद्ध रगत बगचा रजसको भित्ता अली बाकलो हुँँचा अर को भन्दै ते यस लाई भनिंचा धमनी धमनी का अरू विशेश्ता हरू पनिचान त्यो सब प सब्सक्राइब्स आयिले संगोजुँँचा अरू जून रक्त नली ले मुटुमा रगत लेऊने काम गरण त्यस लाई भनिंचा सीरा अगे जुद्ध रत्यक्त बाहिरे जाने रगत रगत लुँद्ध ल Séरा काम शुद्ध लेऊने घमनी भन्यक्त अरू सुद्ध भन्यक जाली शम्टतापताविए जोड़ू आपएली चित्र बनाउनेत जोड़ू अब है नाचित्र बनाउने हैं यहां वित्ता तपाई बाकलो बनाए देनु स्योक्य भाहतो धमनी भाह आरको रक्त नली तपाईले येता वाटा बनाऊनु होला, तेस्ता अगी धेरेकैं चित्र जास्तों होनु परछा भनने कुरोच है नहीं, यहां वित्ता बाकलो ना बनाऊनु स्वित्ता पातलो भायो अब यो दुईटा लाई पात्तला रक्त नली हरुले जोड़चा वित्रको कुरा कसरी बनावने चित्रमा जसरी देखनु भाँचा तेस्टाई लाइन ताननु पर्षा भन्ने कुरोच छाई नौ तपई यहां लाइन तान दाखेरी नली बन्ने गरी बनावनुस यस पछी त तर यही हो तपाई ले जब नली उसरी यह उटा लाइन को छेव में अरको लाइन लेखनु उन्चा नि तिस ब्याला नली बन्ने गरी लेखनुस अरु ब्याला ता जस्तो गरेपनी हुन्चा लाँ यहां फिरी तपाई ले बनावनु पर्भने अब रक्त नली जंड़ाई जानता जिल्हो बताई देकुं इहां था पाई यहां फिरी यहां रक्त नली बन्ने गरी राखनुस तपहले मन लाइ भने ऺने अ यहां सम्मई जोड़ेर यहां लगे देनोस मै यहां अली कति फराखिवा करी दियों गलки हखा गो यहां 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 आये इसो पातलनड़ा होने गरी बनावनुस। भाई आले यसो गरे पनी भाव तर यहां रक्ट नली बनने गरी बनाई दिनुस। भाई ना तो हो यह सरी तपाईले यह कैपिलरी होल है यह कैपिलरी भाव कैशिका नली वा कैशिका ऑरको धमनी और शिरा सली दिनुस। इजिरा को आंगा लाए कि वनिनाए बन्योल ना प्रेक्टिस गार्ण गक्लण सरी बन्योल र्यो किसे भाव आतरलिय। अब यो धमनी तीर सुद्धरगत हुँँछ, शीरा तीर असुद्धरगत हुँच, अरो तपई आधा असुद्धरगत आधा सुद्धरगत बनाई दिदा हुँच, जसरी चित्रमा देखी राखनु भाद्छ, कसर किया यो रातो निलोग अरेकोच, वन्ने कुरो अहले हामी एक्षिन पची बुच्छ, अब मुख्य तीन मटा राख्त नली तो चिन्नुभा शीरा धमनी और केशिका नली, शीरा को हांगालाई भेन्योल और मुटु को हांगालाई के भनिचा तो आर्टरियोल बनिचा, वन्ने पची राख्त नली क्या रहाचा तो राख्त संचार प यस्तो भाग जस भित्र रगत भग ने गरचा, शुद्ध रगत भगोस, शुद्ध रगत भगोस केई फ़रक करवाईनों तो रगत भगने नली, रगत को भगने बाटो और कती कीसिम को हुने भाओ तो तेन कीसिम को धमनी सीरा रकेशिका, अब हमी हेरना जाधा घिखा मु यहां बंद भाहिरी तहयो भाहो बाहिरी तह संगए अब स्मूथ मशल टाशियर रहेको छो सब बंदा भित्र इनर लियर भित्री तह पातलो छो तर त्यो दुटा को विच्च मा यह उटात्त हो छो इलास्टिक कोस हरुको इलास्टिक कोस भाय पची त्यो रग्त नली की हुन्च तो फैलीने र खुम्चिने छमता राख्षा विच्च विच्च को भिच्चु शिरा इना किमें इलास्टिक हो दहीजर तही भायारा ध्मनीले पल्स दीन्चा ता पाईलै पल्स भाय अनी अली कथी गहिराईमा यो भायको हुनाले गारदा थोरे हमिले थिशनु परने यहां बुढी आवला को फ्याद मा बताईया त्यो नी ओ त्यो गहिराईमा यो रक्तनली गहिराईमा पाई जो रपल्मनरी धमनी बाहेक अन्य धमनीमा सुध्ध रगत बग्चा तै भारा यो तपायले साहिले संग यो भायो केकि लावला पाइसता हरू। रगत को चाप पनी येसमा बढ़ियून चाहिए, क्यों रगत को चाप भनेको भन्दा खेरी? आमी पछी डिटेल मा अज विस्तित रूप मा पढ़नू नहीं चाहिए, तर अहीले पनी तप अहीले बूसनु पर्यू, जब मुटु को भेंट्रिकाल हरू खुमचीन चाहिए, रगत मुटु बाटा बाहिर निस्कन चाहिए, पल्मनरे धमनी हो दाई फोक्सों मा जानलाई, एवोल्टा हो दाई शरीर को विभिन्नभाग मा जानलाई, और रगतमा चाप परे को हुनाले गर्दा त्यों बढ़ी फोर्स मा बढ़ी बल लगाया रव ती नली हरू तीर भां हो जा हो, जानले खोनाई, इनली फोर्स धीना की भ मा जानलाई, नुए फर फिर ता रवने खोली ब्ढ़ाँ मा ब्ही मा मुटु मा रगत लाई शरीर का प्रत्येक भाग मा पुर्याउने रख्तनाली लाई हामे के भन्चम तो धमनी भन्चम धमनी को भित्ता बाक्लो मां स्पेशीले बनेको हुँँँँँँच रगत को उच्च चाप्पनी खपना सक्षैसले र यसमा भल्व हुदाईना भाईव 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 पल्मनरी भल्व त्यो भल्व मुटूक हो यहसको अर्थ यह होई ना की आर्टरी हरू मा भल्व हुँँच। आर्टरी मा भल्व होदैन और भेन मा की होंच तो भल्व हुँच। सब भन्दा ठूलो धमनी एवोर्टा हो जसले शरीर को विभिन्न भाग मा रगत पुर्याउने काम गर्चो धमनी हरु बाढ़िये रा अर्टरियोल्स बंचन यो तपाईले बताई शक्यो शरीर मा पढ़ी गहिराई माईनी हरु पाईंचन वा धमनी हरु पाईंचन पल्मनरी धमनी बाहेक अन्यमा अशुद्ध रगत बख्ष र धमनी ले पल्स दिन्चन यो तपाईले 4,6,8,9 वटा येसको विशेष्टा दियेको तपाई येसको विशेष्टा सम्झनु भुभने येसे को संग जोडियेको विशेष्टा सीरामा अलिकाति फरक किसिम को होला तर इ मुटुबाटा रगत बाहिर लाने की मुटुमा रगत ल्याउने हो बाहिर लाने है सही भने मुटुमा रगत ल्याउने हो फेरी जुक्कीनु वाला है शरीर का प्रत्यक भाग मा मुटुमा रगत ल्याउने रक्त नली लाया हमिके भन्चम तो शिरा भन्चम शिरा को भित न सभूत कलो 10 यो साननी थो ख़क तबुदल म्ञांच ब्हूत भूत थें जिसधूस बुदूम् सपकार भूत केसा चीये रिखेऊ में धूको भूत तर यहुटा कुरोईयो भल्व चाई भल्व भनेको धोका जासते हो एक तिरवाटा खुलने और तिरवाटा बंद हुने तपाईले मुटो को बनाट पढ़ने बेलामा त्यों पढ़ी चकनू भायाको चा शीरा को भित्ता पातलमान स्पेशीले भनेको भाव और यह समा के हु तेस्पाथि सब भन्दा ठूलो शीरा भनेको भाव भावो सब भन्दा ठूलो शीरा हो जासेरी एवोड़ा सब भन्दा ठूलो धमनी hors, तेसोे गरी सब भन्दा ठूलो शीरा भनेको अको भ हत्यों भावrån हां भाव ऑन्यमा असुद्ध रगत भाख्च वरर मında भृवने अन्यमा अशुधा रगत बागाऊने शिरामा ऐसा रगत घृत्य अचुधासरते मारे शुधा, अघृता。 अनि यसले पल्स देना सकता है इन्हे बूदा को आधार में तपाईले फरक लिखना सकनू परचा है यहाँ पनी तपाईले तेही नववटा बूदा पाऊनू बाचा है अब तेस पची इद्विरक्त नली लाई जोणने केस जस्तो पात लो नली को चित्रपनी हमी बनायां के बंदो राचा केसी का अब यहाँ यहाँ यह सपई तपाईले यह बुझी राखनू परदाई ना तर तपाईले यह था चा रगत यह के मांज़े ब्लट फ्लो फ्राम हा यहाँ पाईले बुझनू पर ने चात भंदाकेरी जब रगत बढ़ी चाप मां मुटू बाटा धमनी तिरधा खेली चा तियो रगत आटरयोल मा जांचा चाप तेही बंदेभवाओ तियो फेरी अजम मशिनो बाटो हरू मां शिर्दाखेरी रगत को चाप निकई क्यापिलरी को भित्ता तनकिन चा तब यह उटा घटना सम्झानुस्त जब तपाई बढ़्डे फुलाउनु हुन्छ तियो बैलून मा थी लेखे को अच्छार को साइज पनी ठूलो हुदाई जान्च यादगर नुभाद चा बैलून ना फुलाउदा तिसमा के लेखे आच कि इभित्ता हरुमा मशिना चिद्र हरु हुन्चन मली चिद्र बने प्वाल बनी निकए मशिना चिद्र हरु अब चालामा चिद्र हरु हुन्चन प्वाल हुन्चन मनन मिलो तो नाक को प्वाल हुआला चाला को प्वाल तो भननन मिल ना ते बार चिद्र बनने सब्द प् और तेही बेला कोशलाई काम लागने विभिन्ने की सिमका पोशक्तत्तो हरू, अक्सीजन, हर्मोन जुन कोशलाई चाहिने कुराइसले बोकेर लियायको छाओ, और केही रक्तकण हरू पानी बाहिर निसकन छाँ, तेही अगी हामी कुरा गार्या थेमनी 20 लीटर जती रगत ब पोशक्तत्तो लगायत, अन्य बस्तु हरू पनी बाहिर चरिये, बाहिर चरिनु भने को इरक्त नली हरू, कोश को वरी परी फईलिये का हुन्चन, जालो जस्ताई, भने पछी कोश हरू को बीच को जुन खाली ठाउं हुन्च, तेहां चरिन्चन, जसरी हामी कताई गामलाम राखेको बिरूवा मा राकरोनी पानी इसप्रे गर्ष हमनी, हमारो बडी सिस्टम अंहरो बडी सिस्टम को बिभिन अंग हरू ये ये तो रगत लिए इसप्रे मा ऐसा आताई और इस प्रेर मां कोश रततंत अधू लाई चाहिने आवश्यक कुराहरू जुन हुनच, ती क हालनु परने पदात पनि मीसाए है, यह ज़य को यह सहना हो, यह कनो परनियों करों मैं छुच्फ कमार्फ भंधं को पतार्फ को बड Way a kutti बढ़ पिशब और पाषों आरफ़प पैंत फाल चम्याया पें अब पैस्तावरा पशना को रूपमा बाहर फाल चम्याई तियो पनी रगत बाटे छुट्टी ने हो नी तपाईले पढणुभा चहा पनाली मम्रिगावला ले कहा बाटा मुत्र छुट्ट्ट्या उच तभन्धा केरी रगत बाटे चु सोस चा करीब 20 लीटर को करीब 17 लीटर सोस ने भाव अई न पने पछी थोरे बाकी हुँँचा त्यो थोरे लाई पनी कल्ले सोसे रा फिरी सोहरे रा पूर्य आई दिन्चा लिम्फाटिक सिस्टम ले ले यो क्यापिलरी को काम भाव क्यापिलरी ले को सहरूलाई आवश्यक पदार्थ बटुलने काममा निक्कै ठुलो मदत गरे कुँँचा अभेरनुस्तो अत्ती मशीनारा जालीदार रखत नली केशिका नली भाव भैन्यूल रा आर्टरियोल लाई जोडने अब यहां तापाईले बुशनू परने केभो भैन्यूल भने को सिरा को साखा हो रा आ निस्कासन गरेका कारवन डायाकसाइड तथा विकार बस तुलाई निस्कासन परढाली सम्मा पूर्याउने काम गरचा अगी निरगावला को कुरा गर्या थिन पशीनाले पनी तो पशीना रगत बाटाई छाने रहां ने रहूँचा अए तो यह सरी यह केशिका नली को का तीन किसिम को रख्त नली हरुको काम ता तपाईले रम्पररी बुजनुभाँ येदी बुजनुभाँ चा बने अम तपाईले युटा काम दिये लह शीरा र धमनीमा फरक लेखनुछ तो तपाईले आधार दिये गोच शपपई सोधिये न अगी 9 वाटा बताईये को थियो इह साथ वाटा आधार दिये गोचो ये आधार मा लेखनुटो तपाई कर लेखनुटा आफटको फटाऊ फट्ट्पूल् संटेंसमा न लेखे पडपनी हुंच शिरा को भित्ताको 1 जरा ही प्रको बढ़िवा घटि नोच फीरी रम्पर पाईने इस्थान भननाले शरीर क अब तपाईले लेखेको काम, यहां लेखेको काम भन्दा मिल्यों मिल्यों नहीं, अनि तनकने छमता नहुने वहुने जैसे गरी रगत को चाप कम हुने वह बढ़ी हुने, जैसे गरी शुद्धता पल्मोंडरी शिरा बाहेक और पल्मोंडरी धमनी बाहेक पनी दिया अचा ब्राकेट मां तपाईले अघीर ना लेखदा पनी कई फरक पर दाईंतो, तर अब जाननोस, भल्भ पाईने र न पाई तॉलें धमनोस बाहेक अचा बीने, र कार्यक यता मुख्यत rows, मुट्मा रगत लियाँने र मुट्मा लियाँने, र मुट्म माट रगत लई जाने, आला। भेऱर ले मिला अटलोस भाद हो, अब अब हमी अरको पाटो, रक्त संचार क्रियय को बार्या ''हाजा जाद चित्र तपाईले राम्ररी हेरनोस तो यो मुठु भयो तपाईले मुठु बाता रगत बाहिर गये को र फेरी मुठु मा फरकेको। तपाईले मुठु को काम पढ़िशक्नु भयाको चाहा है. ते यो सपपय चित्र एक कैए ठाउमा राखेकर तापहले यह मत्र माहीं सथें कि देटा बाटो यहां जुनछ तापहले ठाउम्याऊन शकनु भावभान युट्ता मुटूबाटा बाहरा निशकर नीलओ भातो भाहरा निशकर ठात आ यो पॉल्मनली धामनी हो रहा फोक्सो मां चीकनाचे aksicen मीशान आ था और सु मुने अख्aktar स्वास प्रस्वास क्रिया पढ़ दाखेरी अल वियोलीक उवरी परी रहे को रख्त नली हरुमा रहे का रख्त कण रहुले कसरीयो काम गरच्छन भनेरा पड़ी शक कनों भायकोच अब यो यहुटाधार्भा मुटु बाट फोक्सो फोक्सो बाट मुटु घरन साइ मुटु बाट फोक्सो फोक्सो बाट मुटु यहां मुटु बाट फोक्सो मा रगत पुरियाओने काम पल्मोनरी धमनी र फोक्सो बाट फेरी मुटु मा रगत पुरियाओने काम पल्मोनर शमद हो यह जोडियर तो पाहिले यह रख्षण्चार लाइके भन्नु परठा पुल्मणरी रख्षण्चार पुल्मणरी बलड सर्कुलेशन थे लामन भनईकन Hugo पाहिले पुल्मणरी सर्कुलेशन भने लगण्गे है बुजिन्यार मम्वादी Ūंको शुको दाया भेंट्रिकल बाट असुद्ध रगत यो पल्मनरी भल्वलाई खोले र पल्मनरी धमनी हो धैख फोक्सो मा पुक्सो मा अक्सीजन र गार्डाया आक्साइड साड़ फेर हुनचौ बने पची त्यो रगत मा रहे को चार्डाया आकसाइड छोडने का म र जनलीने काम यो diffusion प्रक्रिया वाटा हुँचा पदार्थको प्रवा बढ़ी गाढ़ा पना वाटा कम गाढ़ा पना तिर हुँचा तहले डिफ्यूजन बनीचा जसरी तपा यह उटा कोठा मागर बत्ती बाले राख देनू भवने कोठा भरी कोठा भंदा बाहिर त्यो बास आर्थको प्रवा भायर यहां अक्षिजन रा कार्बन डाक्साइड को आदान प्रदान हुचा रत्यस पची त्यो रगत सुद्ध बन्यू रत्यस सुद्ध रगत लाई पल्मनरी शीराले यो आरिकल फुकेको बेला में के गर्षात मुटु में लियाऊँचा बने जब भे को बेला में यहा बाटा सुद्ध रगत लावने यकाम पनी हुचा फरक एती हुचा की अगिहनलो पटकायक रगत सुद्ध जुन भाई सकेको हुचा हुचा त्यो फरकन चा उनका ँलिए तिमात्र ुयो भायो पल्मनरी रगत्ट संचार अव सिस्टेमिक रगत्त संचार भ तर यहां के बुजनों पर फोक्सों बाहेक, फोक्सों बाहेक का अंगहरू में यह सुद्ध रगत पुर्याय पची, जब सुद्ध रगत ले को सरतन तो को लागी आक्सीजन छोड़ चा, कार्बन डायाक्साइड लिन चा असुद्ध बन चा और त्यसलाई भ्याना क्या भाल जान्छा तेही बाइ भेंट्री कल बात अस हो दये शुद्ध रगत पुजुद्ध रगत पुग में बातर स्नोफ इत्वह द्रक्न पूर्याय पहांम जान्छा जान्चै। विक बनेसी रगत बने पामपलुल épा जान्चैनल पुजन्य पच्टलिश्यो कष्ञ में एक किसिम को रक्त नली ले यो शुद्ध रगत पुरी आऊचा अब तयो सप्पय तपा इले जाननू पर दाइना तर सुन्दा इले हुँचा तयले भनिंचा कारोटीड आर्टरी यसे घर हात मा को सबक्लावियन आर्टरी अम्रों अंध्रा तीर मिसें आर्टरी आंध्रा मा पनी फिरी अंध्रा भित्रा पनी युटा रखनली निस्के इले ठीउ तिर दाईनuste हेटक पोरडल भेन होतegen, मिर्गोला मा घायको रीनल अर्टरी, प्रसनन अंगहरू मा घायको जनाइतल आर्टरी यसे गरी फेरी खुट्टा तिरगा को तेसलाए कॉमन इलिया कार्टरी यो ताप आएली सम्झनु परवाइन गार हुँँचाए माले भन्न खोजे को एती मात्र हो की ती रक्त नली हरूपनी बिभिन्न हांगामा बाढ़िये र फरक फरक अंगमा रगत लिये र जानचाए औ जोड्या त्लव diplomat बाढ़िये राक रख हर्यों त्लव भन यही मात्रि खुट्ट आ हाँ हूँचा अगे दखाए Все नंटे रगत हरूँ त्ससे हड़े रक्त संचार हुँचाँचाँ अब हामे इनी हर लाए ठДа विए कुरा मैं ले बताई शेकें फीर यपतापाई अगी कुरा भोसन हुनुछा भोसनुछा भोसनुणौ माँ धेरा यहां बोल दिना तापई आपई हर्नुछा यहां बटाई हर्नुछा हर्नुछा भोसनुछा वेंट्रिकलखोंचिता हेरी रगत कहा घॉट हम आगी साभ बयान गारी शेगा चो कहां गाव गोजनोगो त्यस्पची यही कुरालाई यहां बुदा कुरूप माद दियेको चो हैंनुस्तो मुटू रा फोक्सो बीच पल्मनेरी धमनी रा पल्मनीर शिराद्वारा हुने रक्त संचार कसको कसको बीच मुटू रा फोक्सो मुटू फोक्सो को बीच मुटू रा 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 फोक्सो का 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 फ वरी परी रक्त नली हरु फिजीय का हुन्चन रती रक्त नली हरु मा बगने त्यस्ता रक्त नली रक्त कोश हरु ले ऑक्सिजन लीने र कार्बन दायाक्साइट छोडने काम गर चना है। तेहां सम्मा तियो अक्सिजन भायको सरी सारी carbon dioxide भायको रगत पुक शार। तिहां असुद्ध रगत मा रहे को carbon dioxide lvl e में चाडे रहा अक्सिजन लीने रहा पल्मनरी सिरा होदे शुद्ध रगत मुटुको बायारीकल मा हुशा। यह कुरुमाले अगी बताई सकें रा यह सरी मुटुको दायामेंटिकल बाट फोक्सो मा रा फोक्सो बाट मुटुको बायारिकल मा रगत प्रवाहोने प्रक्रियालाईने के भनिंचा तो पल्मोनरी रखत संचार इस पस्ट भाव ला अब तेस पछी आरको रखत संचार क्यों हुआ और चैरी मुटुको दायां अरिकल माव रगत स्ट रगत बाट धनिश्क्याया अटिटरोू को कुन भाग मा फ्रक्ट यृफ तो इहा फोक्सो बाथेकक अन्य अंगहरु मा रगत मुटु को बाया भेंटिकल बाटा धमनी मार्फत शरीर का विभिन्न भाग मा पुगने र फेरी शिरा मार्फत फर्क्यर मुटु को दाया आरिकल सम्मा आई पुगने तर युटा कुरा यहाँ पनि लुक्या चा फेरी सम्जनुवाला फोक्सो बाय को अनि मुटुको भेंट्रिकल हरु खुमचिदा, रगत मुटु बाट एवर्टामा जाने र त्यहां बाट केशिका हुदै, शरीर का विभिन्न भाग मा पुगने हुँचा। रगत ले पॉस्टिक तत्व हरु आक्सीजन र अन्य आवश्यक तत्व हरु प्रत्य कोस मा पुर्याओँचा। उत्पादित विकार पदार थरा कार्बन डायाकसाइड ग्यास केशिकाले जम्मा गरी भेना केभा मा पुर्याओँचा। तर युटा कुरा बताया थें सप्पाय आउदाईना केही बाकी हुँचा। तो बाकी काम को ले गर्चा। लिम्फाटिक सिस्टम ले। भेना का भाले उक्तासुत धरागतलाई मुटको दायारी कलमा ले आऊँचा। या एत्तिका भुदा भाय पनी कुरा तो तेही हो। पुस्नुबाई आज केके पढ़नुबाऊ तो मुख्य रूपले दूइटा कुरा। रक्त नली हरु तिं का तेंटा कीशिम हरु शिरा धमनी र केशिका। तैस्तिपशे कहरनुबाँ रक्त संचार। दे कीशिम कुणT पल्मणरी रक्त संचार र। सिस्टमिक रक्त संचार। अब तेस्पची तपाईले कती बुजनुबो अब तियो हेराम पहिलो प्रश्ना मुटुको कुन भाग पल्मोनरी रक्त संचार मा सहभागी हुन्छा अरुपनी छन तर सप्पय भन्नु परे न यहां तपाईले दीएको अल्टरनेटेव बाया भेंट्रिकल सहभागी का हुँन्छा त्यो शार्वागी भाव भायना पल्मोनरी रक्त संचार मा आउर्टिक भल्व हई के घरनो भाव तरैया भेंट्रिकल यस मत्यों ब्या भैंट्रिकल बैया भैंट्रिकल और अवर्टा हुदह द श़िर मा황 सुद्धार अल्गत पढ़ा हुन्छ अरिमीज रक रिडक्त संचार्शन प्रिश्पयान संबंधित भायना, Trichesped valve भाय अनि तरह को पने पचिछ Eoortic valve भाय भेंटिकल रिए, Avor Yakko Bishma होंच। यो दाया भेंटिकल लेबरू रगत लाई पंप गरेरा और कापुर्य आउच फोक्षो माया अब अरको प्रस नहीं हरनुस्त भाइवे नहीं हरो कुन रगत नलीले मुटु बाठ असुद्ध रगत फोक्षो मालाई जांचु ये थापायाले नियागी भरकर कुरागारेको आई रगत संचार संबंधि कुन कथन सत्य अली कथन को बारेमा सोचनु पर्नेभाव बायक स्पेड भल्व खुल्द अरिकल बाटा भेंटिकल मा असुद्ध रगत आउच ये शाहिरो कि पल्मणरी रगत संचार मा भेना क्याभ र पल्मणरी सिराले भागली ये बायक स्पेड भल्व खुल्द अरिकल बाटा भेंटिकल मा असुद्ध रगत आउच Rocky आरको systemic रक्त संचार में भेना क्या भाय र पल्मनरी सिरा ले भाग लिन्चन अलिकति गारो धेर गारो होई ना थोरे सोचनु पर ने वो तेती मात्र हो तपाईले यो ट्राइक स्पेट भल्व खुल्दा अरिकल बाटा भेंटिकल मा असुद्धरगत पू आऊचा पहलो कि न संचार में भाय पल्मनरी सिरा ले हो ब्यना क्या भाय आई ना यो सिरा द्वित्धर मांधिकुन कतन सही चा हो शीरा भित्र बाकलो इलास्टिक तह रहेको हुंचा शीराहरु शरेर भित्र गहिराईमा रहेका हुंचान। पल्मनरी धमनी भित्र सुद्ध रगत बग्षा रा केशिका हरुमा मशिना चिद्रहरु रहेका हुन्चन। अब केशिका हरुमा मशिना चिद्रहरु रहेका हुन्चन। अब केशिका हरुमा मशिना चिद्रहरु रहेका हरुमा मशिना चिद्रहरु रहेका हुन्चन। दुबाई को बारे माहें तपाईले चोटो ब्याख्या गर्नू पढ़ने भाव। पल्मोनरी रत्त संचार को मुख्य काम क्यों हो। अली चोटो भायो, आगी अली डिटेल मा थियो भने, तेहीं तपाईले उत्तर दीशकनू भायको चो, मुख्य काम एश को भननुस। क्ये वाला मुख्य काम देखा है वो ता रगत को सुद्धी करनत हो नी हो मुख्य रूपले सिस्टामिक रत्य संचार ले क्ये काम ग़़चा हो अगी को जस्ते थोरे बलगानल लोस्त हो नी शरीर का प्रत्य कोष्रत अंतु हरु लाई आवश्य कुराहरु पुर्याँने रत् कंट को प्रश्न चित्र संबंदी च चित्र बनी बिचेत्र को जाय या मुटू को ठावम चारवाट बच्टाभागत को भाकस बनाए केए इसरी चिन्ना सभीक रहा हो राइट ओरल लेफ्ट आरिकल राएट वेंटिकल लेफ्ट वेंटिकल बाट अंत्र चिन्न सुकंच य अब येस वाट संबंधित प्रस्ण केस्व देया साँ येसमा वाई मा कुन किसिम को रखत संचार भाया कोछा वाई वाई क्यो होता माथी साधें फोक्सों नहीं हुंसा भन्ने कुरोता हुई न सित्रमा जीव मात हो तर यहां बाया भेंट्रिकल वाट सुद्ध रखत वाई मा गई रहेकोछा पने पची फोक्सों बाहेक का अंगहरु हुन यो सिस्टेमिक रखत संचार भायो यहां वाटा सुद्ध रखत दायारिकल मा आयकोछा आरको प्रस्ण हेरनुस्ता चित्रमा देखायेको कुन कुन र अब पल्मोनरी धमनी मा पनी चमताना भायो को ही ना हमिले फिलना गरेको मत्र हो तर धमनी भंदाखेरी मुटु बाटा रखत बाहर लाने क्यू रा आर्भन न सकनुद्ध रखत बाहर यहां गाकोछा अब अंतिम प्रस्ण हैनुस्त भाईवेनेरो रखत यक्समा बाग्द अब मुटु भित्रका भल्व हरुको अवस्था कासनोंucks यक्समा बाग्दाखेरी भंदाखेरी फोक्समा बाग्ने हो फोक्समा रखत बाग्दाखेरी मुण भाल्व भंद हुन ethn हुन्ध प्फुलहुन नुद रगत जुन शुके अंगमा बाहर जादा खीरी दुबय भाल्ब येदी संगय खुल्चन र संगय बंद हुंचन भने त्यों तपाईलाई सजिले अंदाज गरन शक्न हुंच अब अहिले हमी आजलाई यत्ती गरें आर्कोपाट लियारा आर्कोपाटको पस्तित्थुम्यु उनेचु नमस्ते